अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, ड्रामा सीरियल Maa Nahi Saas Hoon Main के नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे सलमान जिसे अरूज को बेहाल देखकर और उसे जॉब लगता हुआ देखकर तो उससे बर्दाश्त नहीं हुआ कि मेरे दोस्त के ऑफिस में वो जॉब कर कैसे रही है। सलमान ने तो अपने दोस्त नासिर को भी धमकी दी कि वो अरूज को अपने ऑफिस से निकाल दे। अब उसने जॉब से उसे नहीं निकाला तो बस फिर, जिसके बाद तो वो बेहिसी की इंतहा पे ही पहुंच जाता है। अपने जुड़े हुए इस रिश्ते को तो भूल ही चुका है, उसे तो इंसानियत का भी कोई पास नहीं रहा। पुलिस मास्टर साहब के घर में घुसकर उन्हीं को गिरफ्तार करने आ जाती है। मास्टर साहब ने वजह भी पूछी, हम शरीफ लोग हैं, आप इस तरह से नहीं घुसकर आ सकते। मगर वो पुलिस वाला तो उल्टा उन्हीं पे इल्जाम लगाने लगा, हाँ पता है, मालूम है कितने शरीफ लोग हैं। और बिलाखिर वो कुछ बताए बगैर ही मास्टर साहब को यहाँ से गिरफ्तार करके ले जाती है। अब अरूज जो कि घर पे ही मौजूद नहीं थी, उसे ये खबर मिली तो फौरन पुलिस स्टेशन चली गई। अब यहाँ आकर पुलिस वाले से पूछ लिया कि वजह क्या थी। अब सलमान जिसने कोई ना कोई केस तो करना ही था, तो फिर पुलिस वाले ने बता दिया एक बच्ची को हब्से जा में रखा है। अरूज ने नाम पूछा तो अरीज ही बताया, जिसके बाद तो वो और भी हैरान रह जाती है। वो बेटी है मेरी और ये मेरे अब्बा है, मगर इस पुलिस वाले को क्या सरोकार, इन्हें तो बस पैसे से ही गर्ज होती है। अब अरूज यहाँ से चली गई कि मैंने अपने अब्बा को देखना है, तो वो लॉकअप का मुंह दिखाई देते हैं। अब जब मास्टर साहब ने अरूज को यहाँ पर देखा, वो तो और ज्यादा परेशान हो गए, क्योंकि उनकी गैरत उन्हें ये इजाजत नहीं देती कि अपनी बेटी को थाने कचहरी में देखें। इसी वजह से सलमान ने आज तक जो कुछ भी किया, उन्होंने पुलिस स्टेशन का मुंह नहीं देखा था। मगर क्या मालूम था ये सलमान खुद ही उन्हें पुलिस स्टेशन लाएगा। और वहां पर पुलिस वाले ने सारी खबर सलमान को दे दी। सलमान साहब आपका काम हो गया है, अब आगे बताएं क्या करना है। तो सलमान अपने वाले से बात करवाता है, सर मास्टर साहब को तो हमने हवालात में बंद कर दिया, लेकिन उसकी बेटी आ गई है, बड़े सवाल जवाब कर रही है। अब अदरीस मियाँ को भी मालूम था कि इसे कैसे टैकल करना है, उसने सारा कुछ ही पुलिस वाले पे छोड़ दिया। आपसे बेहतर इन सवालों के जवाब और कौन दे सकता है, बस ये तो सिर्फ और सिर्फ बहाना है। असल में तो थाने में इस अरूज को ही जलील करवाना है ताकि ये अपनी सारी प्रॉपर्टी हमारे नाम लिख कर दे दे। वो तो आगे का भी सोच बैठा है कि अच्छी बात है, अब समझ जाए, ना समझी तो मास्टर साहब पूरी जिंदगी सलाखों के पीछे और ये अरूज अदालतों के चक्कर ही लगाती फिरेगी। मास्टर साहब को रिहा बिल्कुल नहीं किया जाता। ऐसे में ये ऑफिसर अरूज को कहता भी है, आपका जो भी मामला है उसे खत्म कर दें। और अरूज थाने में अब बैठकर अलग से इंतजार करती है। बहुत देर हो जाती है, वो इंतजार कर रही है और अंदर ही अंदर से बहुत ज्यादा दुखी भी होती है और खुद कलामी करती है, सलमान तुम अपने माँ बाप की बातों में आकर ये भी भूल गए कि मैं मोहब्बत हूँ तुम्हारी, तुम्हारी बच्ची की माँ हूँ, उस घर की इज्जत हूँ। काश तुम आकर देखते तो सही, मैं थाने की बेंच पर बैठी हूँ। सलमान को इन सारी बातों का लिहाज होता तो वो अब तक ये कुछ ना कर चुका होता, क्योंकि अब तो ये सलमान बहुत ज्यादा गिर चुका है। बात ये नहीं कि वो अपने माँ बाप की बातों में आ रहा है, असल बात ये है कि वो कोई बच्चा नहीं, वो बालिग है, एक बच्ची का बाप है, समझ बूझ रखता है। अब यूं ही अरूज को काफी देर थाने में इंतजार करवाया गया, इतना तक कि ये पुलिस ऑफिसर पर चला जाता है, दूसरे ऑफिसर की शिफ्ट लग गई, तो तब जाकर मास्टर साहब को रिहा करवा दिया जाता है। दोनों बाप बेटी रोते हुए मिलते हैं। अब ऐसे में व्यूअर्स आपको क्या लगता है कि सारी सिचुएशन अब नासिर को मालूम होगी कि सलमान का वही दोस्त नासिर ही इस अरूज की मदद करेगा, उसके लिए ढाल बनेगा? इसके मुतालिक हमें अपनी कीमती राय का इजहार जरूर कीजिएगा। मजीद ड्रामा रिव्यूज के लिए आप देखते रहिए Urdu tv.